Welcome all. आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि Immutable और Mutable ऑब्जेक्ट जावा में क्या होते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले बात करेंगे Immutable ऑब्जेक्ट। Immutable ऑब्जेक्ट क्या होते हैं? ऐसे ऑब्जेक्ट जो एक बार बन जाएँ और उसके बाद उनको मॉडिफाई ना कर पाए, मॉडिफाई ना कर सकें, वो कहलाते हैं Immutable ऑब्जेक्ट। तो जावा में Immutable ऑब्जेक्ट का मतलब ये है कि अगर आपने एक बार ऑब्जेक्ट बनाया तो ऑब्जेक्ट के साथ क्या होती है, उसकी प्रॉपर्टीज होती है। तो आपने अगर उसकी कोई प्रॉपर्टी असाइन कर दी है, उसमें कोई प्रॉपर्टी सेट कर दी है, ठीक है, उसकी वैल्यू सेट कर दी है, तो आप दोबारा उसको चेंज नहीं कर सकते। अगर आप ट्राई भी करोगे दोबारा उसमें चेंज करने की, तो वो एक्चुअली क्या करेगा, उस ऑब्जेक्ट में चेंज नहीं करेगा, आपके ऑपरेशन को परफॉर्म करने के लिए एक नया ऑब्जेक्ट फिर से मेमोरी में बनाएगा। ठीक है, अब आते हैं बात Mutable. Mutable ऑब्जेक्ट क्या होता है? Mutable ऑब्जेक्ट जस्ट अपोजिट होगा Immutable, कि अगर आप जावा में कोई ऐसा ऑब्जेक्ट बनाते हो, ठीक है, और बनाने के बाद आप उसमें मॉडिफिकेशन करते हो, मॉडिफिकेशन का मतलब उसमें चेंज करते हो, चेंज करने का मतलब उसकी स्टेट का चेंज करना, स्टेट मतलब उस किसी ऑब्जेक्ट की किसी प्रॉपर्टी है उसमें कोई वैल्यू आप सेट कर देते हो क्रिएट करते के टाइम का, तो क्रिएट करते टाइम अगर उसमें कोई वैल्यू सेट कर देते हो और उसके बाद ऑब्जेक्ट बन गया, उसके बाद आप चाहते हो कि फिर से उसकी वैल्यू में कोई चेंज हो, तो ये क्या करेगा, मेमोरी में एक नया ऑब्जेक्ट नहीं बनाएगा, उसी ओरिजिनल ऑब्जेक्ट में वैल्यू को क्या कर देगा, मॉडिफाई कर देगा। तो ऐसे ऑब्जेक्ट को बोलते हैं Mutable ऑब्जेक्ट। ठीक है, अब इसको एक प्रैक्टिकल एग्जांपल से समझते हैं कि मैंने एक ये, मेरे पास एक क्लास बनाई है और इस क्लास में मैं क्या करूँगा, कोड लिखने जा रहा हूँ। ठीक है, तो कोड लिखने से पहले सबसे पहले क्या करता हूँ, ये मैंने मेमोरी मान ली। ठीक है, तो यहाँ मेमोरी में बहुत डिटेल में नहीं जा रहा हूँ, सिंपल आप समझ लो कि एक मेमोरी है। मेमोरी सबसे पहले मैं क्या करूँगा, एक कोड लिखता हूँ string S T R one equal to lord. तो जब आप यहाँ पे ऐसे एक बनाते हो तो यहाँ पे राइट साइड पे क्या हो रहा है, लॉर्ड नाम का एक ऑब्जेक्ट बनेगा। आप मेरे पहले वीडियो में देख सकते हो कि स्ट्रिंग बनाने के दोनों तरीके होते हैं। एक तरीका ये होता है ऐसे जिसमें आप string S T R equal to double quotes में लिखते हो, और एक तरीका होता है इसमें string S T R one equal to new string करके लिखते हो। तो न्यू स्ट्रिंग मैंने उस वीडियो में बताया हुआ है कि जब भी आप न्यू करके बनते हो तो आपका जो ये स्ट्रिंग बनती है ये मेमोरी की एक स्पेशल पार्ट में बनती है, स्पेशल एरिया बनती है, जिसको क्या बोलते हैं, स्ट्रिंग। तो यहाँ हम उसको डिस्कस नहीं करते, हम डिस्कस कर रहे हैं मेनली कि आपका Mutable और Immutable क्या होता है। तो सबसे पहले स्ट्रिंग जो है, स्ट्रिंग यहाँ मैंने बनाई string S T R one equal to lord. तो ये क्या करेगा, मेमोरी में लॉर्ड नाम का एक, एक ऑब्जेक्ट बनाएगा, एक मेमोरी में लोकेशन बनाएगा जहाँ लॉर्ड को, लॉर्ड नाम की स्ट्रिंग को या कंटेंट को सेव करेगा और उसके बाद एस टी आर वन को रिफर कर देगा। ठीक है, अब आते हैं नेक्स्ट लाइन में। हम नेक्स्ट लाइन में क्या करते हैं, S T R one dot concat Shiva, यानी कि हम क्या करने जा रहे हैं, अपने स्ट्रिंग जो हमने ऑब्जेक्ट बनाया हुआ है उस ऑब्जेक्ट में चेंज करने जा रहे हैं। क्या चेंज, कि हम उसमें कॉन्केटिनेशन लगा रहे हैं ताकि हमारा जो ऑब्जेक्ट है उसकी वैल्यू क्या हो जाए, लॉर्ड शिवा हो जाए। तो एस टी आर वन आप देखो पॉइंट कर रहा है उस ऑब्जेक्ट को, ठीक है, लेकिन जब ये S T R one dot concat वाली लाइन पे कंट्रोल आएगा, यानी इस लाइन पे कंट्रोल आएगा लाइन नंबर आपके 8 पे, तो क्या होगा, मेमोरी देखना, ये एक्चुअली क्या करेगा, एक नया ऑब्जेक्ट बनाएगा और उसके अंदर ये ऑपरेशन करके वैल्यू को सेव करेगा। यानी कि एक नया ऑब्जेक्ट बनाएगा जिसमें लॉर्ड वैल्यूज उठाएगा उस ऑब्जेक्ट से और उसमें शिवा को कॉन्केट करके एक नए ऑब्जेक्ट में रख देगा। ठीक है, अब यहाँ पे ध्यान देखते हैं, इसके बाद क्या करते हैं हम, इसको प्रिंट करते हैं। तो प्रिंट करने से पहले आपको मैं खुद बताता हूँ, आप ध्यान से देखना क्या है कि मैंने ऑपरेशन तो परफॉर्म किया है, ठीक है, लेकिन एस टी आर वन आपको आपने जो लाइन नंबर सिक्स से बनाया वो किसको पॉइंट कर रहा है, वो आपके पहले ऑब्जेक्ट को जो समय क्रिएट हुआ था वो उसको नहीं क्रिएट ऑब्जेक्ट पॉइंट कर रहा है जो बाद में बनाया। तो अगर मैं इसको रन करूं तो आप देखना कंसोल में इसका आउटपुट क्या आता है, लॉर्ड। क्यों लॉर्ड आ रहा है? आपने ऑपरेशन परफॉर्म किया है, लेकिन ऑपरेशन किस पे परफॉर्म हुआ है, एक नया ऑब्जेक्ट बन के उसमें वैल्यू परफॉर्म हुई है, ठीक है। आपका ओरिजिनल ऑब्जेक्ट अभी क्या है, वहां पे लॉर्ड ही सेव है, इसलिए इसको प्रिंट करा है लॉर्ड। तो इससे कंक्लूजन निकलता है कि स्ट्रिंग क्या है, Immutable है। Immutable मतलब उसमें चेंज नहीं कर सकते। अगर आपने एक बार बना दी तो उसमें जब भी चेंज करते हैं तो आपको लगेगा उसमें चेंज हो रहा है, लेकिन एक्चुअली चेंज उसमें नहीं हो रहा है, चेंज नए ऑब्जेक्ट हो रहा है। अब देखते हैं दूसरा कंडीशन। एक और क्लास होती है जो स्ट्रिंग को बनाने के लिए यूज होती है, जिसका नाम है स्ट्रिंग बफर। स्ट्रिंग बफर में मैंने यहाँ पे string buffer str2 equal to string buffer किया। अब देखते हैं इसको क्या होगा। जब ये लाइन लिखते हैं तो आपका एक ऑब्जेक्ट मेमोरी में ऐसे एलोकेट होगा, उसमें लॉर्ड वैल्यू सेव करेगा और str2 उसको पॉइंट कर देगा। वेरी सिंपल, ठीक है। अब यहाँ पे काम करते हैं, हम क्या करते हैं, एक स्ट्रिंग और बनाते हैं स्ट्रिंग बफर की। तो हमने स्ट्रिंग बफर की एक स्ट्रिंग करने से, सॉरी, स्ट्रिंग बफर की स्ट्रिंग नहीं बनाते हैं, हम क्या करते हैं स्ट्रिंग में का फंक्शन कॉल करते हैं अपेंड। अपेंड फंक्शन कॉल करते हैं। तो अपेंड फंक्शन क्या करता है, ये अपेंड एक्चुअली वैसे ही काम करता है जैसे कॉन्केट, मतलब कॉन्केट स्ट्रिंग में उसका नाम कॉन्केट रख दिया है और स्ट्रिंग बफर क्लास में उसका नाम क्या रख दिया है, अपेंड रख दिया है। तो जब str dot append करके आप ये फंक्शन कॉल करेंगे तो क्या होगा, ये क्या करेगा, मेमोरी में ध्यान से देखेगा, ये क्या करेगा, उसी जगह पे आप देखो, उसी जगह पे जिस ऑब्जेक्ट के अंदर लॉर्ड लिखा था उसी के अंदर ऑपरेशन परफॉर्म करके वैल्यू क्या कर देगा, लॉर्ड शिवा कर देगा। तो यहाँ पे आप देखो क्या हो रहा है कि एक्चुअली ओरिजिनल ऑब्जेक्ट में ही क्या हो रहा है, चेंजेस हो रहे हैं, ठीक है। और आप देखो जब ऐसा होगा तो अगर मैं आगे यहाँ पे इसको प्रिंट करूं सिस्टम डॉट आउट डॉट करके एसटीआर को, तो देखो लॉर्ड शिवा प्रिंट हो रहा है। तो आप देखो इसमें क्या हो रहा है, मैंने ऑब्जेक्ट जो पॉइंट कर रहा था पहले उसी लोकेशन को पॉइंट कर रहा था, चेंजेस उसी में हुए, इसलिए प्रिंट क्या कर रहा है, अपडेटेड। तो इसीलिए स्ट्रिंग बफर को क्या बोलते हैं, स्ट्रिंग बफर क्या बोलते हैं, Mutable Mutable ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो ये दोनों में डिफरेंस होता है। जैसे स्ट्रिंग बफर होती है ऐसी एक और क्लास आती है जिसका नाम है स्ट्रिंग बिल्डर, तो वो भी ऐसे ही काम करती है और वो भी क्या होती है, Mutable होती है, ठीक है। तो आपको आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, ठीक है। और आप ऐसे ही और भी अगर वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.